हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Unacademy की chemistry की क्लास में। मेरा नाम है Swati and a very good morning, good afternoon and good evening to all of you, depending आप कब हमारी ये corrosion के ऊपर वीडियो देख रहे हैं। तो भैया आपको सामने लिखा दिख गया है टॉपिक कि किस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। आज की हमारी क्लास में we will be talking about corrosion. अब corrosion जो है वो एक नया टॉपिक नहीं है हमारे लिए, we have already read about it, we have already studied about it जब हम लोग पढ़ रहे थे हमारा कौन सा chapter, chemical reactions and equations. So chemical reactions and equations का जो आपका वो वाला टॉपिक है, लास्ट uh, वाला, रस्टिंग वाला, तो रस्टिंग में ही हमने कहीं ना कहीं corrosion का मेंशन किया है, ठीक है। सो इस वाले corrosion के पार्ट को अगर आप करेंगे तो आपका वो वाला जो रस्टिंग वाला पार्ट है वो भी क्लियर हो जाएगा। So you won't be facing any kind of difficulties, okay. चलिए तो करते हैं अपने क्लास की शुरुआत बिना किसी भी प्रकार की देरी के। यहाँ पर हम समझते हैं कि corrosion क्या होता है, इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं and everything would be done here, ठीक है। चलिए, सो corrosion, corrosion क्या होता है? अगर बिल्कुल ही मैं सिंपल टर्म्स में, बिल्कुल ही लेमैन टर्म्स में अगर मैं बात करूं तो corrosion होता है eating up of metals by the action of air, moisture और केमिकल्स, ठीक है। जैसे सबसे सीधा साधा एग्जाम्पल हमने देखा है कि जब कंस्ट्रक्शन साइट्स होती है या जब किसी का घर, दुकान, बिल्डिंग बन रही होती है, सरिये लगते हैं। बिना सरिये के तो बिल्डिंग बन नहीं सकती है, सरिये होते हैं लोहे के। अब सब लोग कहाँ इतना ध्यान रखते हैं अपने सारे के सारे सामान का, तो सरियों को ऐसे ही बाहर फेंक दिया जाता है। अब बारिश के मौसम में बारिश आएगी, हवा में एयर तो है ही है, मॉइस्चर भी मौजूद है, उसके बाद फिर वाटर भी आ गया है बारिश के सहारे से। अब अगर वही सरिये बहुत ज़्यादा देर तक बाहर पड़े रहते हैं तो उनके ऊपर जंग लग जाती है, उनके ऊपर corrosion हो जाता है। A lot of students get confused between corrosion and rusting. Corrosion एक कॉज है रस्टिंग का, corrosion की वजह से रस्टिंग हो रही है। आप इस तरीके से समझने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पे जो ये चीज़ लिखी है ना कि corrosion is the eating up of metals, क्योंकि जो corrosion है उसमें मेटल को सही वैसे खा लिया जाता है। जैसे कीड़े नहीं होते, अगर वो किसी फल फ्रूट में लगते हैं तो वो पूरे के पूरे फल फ्रूट को खा जाते हैं। ठीक कर। सिमिलरली अगर किसी भी मेटल में corrosion लग जाए तो वो corrosion जो है वो उस मेटल को खा जाता है, उसको वीक कर देता है। जैसे जंग लगी हुई साइकिल होगी, जंग लगे हुए गेट हो गए, वो हल्की हल्की छोटी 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 पपड़ी से वो उतरने लग जाते हैं, छोटी छोटी पपड़ियाँ धीरे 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 उतर जाती हैं। सो ये दिक्कत होती है corrosion की कि वो चीज़ों को कमज़ोर भी बना देता है।
अब आप समझिए ना, जैसे इतना मोटा सरिया था, ठीक है, इतना मोटा सरिया Corrosion की वजह से वो पतला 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 होता रहता है और एक पॉइंट ऐसा आ जाता है कि वो बिल्कुल ही खत्म होने को हो जाता है, बिल्कुल ही फिनिश हो जाता है। So why is that so? That is all and all because of our process known as corrosion. ठीक है, आगे समझ में सभी को? एक सेकंड में आप लोगों की ना ये ठीक करने की कोशिश कर रही हूँ कि मेरे पीछे जो थोड़ा बहुत छुप भी सकता है, हाँ छुपे। आगे चलते हैं अब हम। सो, अगली जो लाइन है उसको पढ़ते हैं। Corrosion is basically the eating up of metals by the action of air, moisture or chemicals. Due to corrosion, iron objects get coated with a layer of brown flaky substance. जंग लगी हुई चीजें सबने देखी है। मेरे घर में भी एक गेट है, बहुत पुराना है, मतलब मैं थी सेकंड थर्ड में तब का वो पुराना गेट है, लोहे का गेट है। लोहे में सबसे ज्यादा अच्छे से जंग लगती है। एंड मतलब अगर देखा जाए तो कि कितनी तो ब्यूटीफुल चीज़ है ना कि लोहा इतना ज़्यादा स्ट्रांग है कि हम उसे नहीं तोड़ सकते, पर अगर उसका ध्यान ना रखो, आप उसको ऐसे ही फेंक के रखोगे, एकदम बिल्कुल ही उसको लावारिस छोड़ दोगे आप, तो एक जंग जैसी चीज़ भी उसको कमज़ोर कर देती है। तो ये वही वाली चीज़ होगी कि अगर आपको किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करना है, आपको उसे मतलब if you want something to last you need to protect it, ठीक है, वरना तो लोहा भी जंग खा के खत्म हो जाता है। This layer is termed as rust. तो देखिए Corrosion की वजह से रस्ट आ रहा है। रस्ट क्या करता है? वो मेटल को स्पॉइल कर देता है by making its surface dull and also weakening the object. Weakening the object मतलब ऑब्जेक्ट को कमजोर कर देता है। The same phenomena is also observed in silver and copper objects. ठीक है, अब जैसे जो राजा महाराजा के टाइम पे वो स्टील के बर्तनों में तो खाना नहीं खाते थे, राजा महाराजा है जाहिर सी बात है वो सिल्वर कॉपर मतलब चांदी तांबा पीतल इनके उसमें खाएँगे, तो इनमें भी रस्टिंग हो जाती थी अगर इनका हम अच्छे से ध्यान नहीं रखते, काले पड़ने लग जाते हैं। बहुत सारी आपने ऐसे यूट्यूब वीडियोस देखी होंगी ना कि अगर आपके घर में जो सिल्वर की ज्वेलरी है या जैसे पायल होती है, पायल तो सबकी मम्मियाँ पहनती है, तो पायल में शुरू में कितनी ज़्यादा चमक होती है, जो पाजेब होती है पायल, वो एकदम सिल्वरी सुंदर सुंदर होती है, पर थोड़े टाइम बाद वो काले रंग की पड़ने लग जाती है। वो काली क्यों हो रही है? फिर मम्मी उसको धोने के लिए देती है, कहते हैं ना कि पायल धुलवाने के लिए देने जाना है ताकि उनके ऊपर की जो काली परत है वो हटा दी जाए। तो टार्निश्ड शब्द का यही मतलब होता है कि भाई उसके ऊपर एक काली सी परत आ जाती है, सिल्वर के ऊपर आ जाती है ब्लैक, कॉपर के ऊपर आ जाती है ग्रीन कलर की कोटिंग। ये भी इसीलिए है क्योंकि corrosion of metals हो रहा है, that corrosion is taking place. Corrosion usually occurs due to action of air, and water on reactive metals. Reactive metals के ऊपर corrosion हो रहा है, ठीक है। एंड ये क्यों हो रहा है? क्योंकि एयर चाहिए होती है, मॉइस्चर चाहिए होता है, ऑक्सीजन चाहिए होता है, और ये सारी चीज़ें हवा में प्रेजेंट है। तभी अगर मैं भी कोई सिल्वर ज्वेलरी लेके आती हूँ, लड़कियों को शौक होता है सिल्वर ज्वेलरी का, तो अगर मैं कोई सिल्वर ज्वेलरी लेके आती हूँ, मैं उसे एक सील्ड पैकेट में डाल के रखती हूँ ताकि उसके साथ ऑक्सीडेशन ना हो, जो, अ, वो सिल्वर की चीज़ है उसके ऊपर ऑक्सीडेशन ना हो, क्योंकि अगर ऑक्सीडेशन होगा मतलब ऑक्सीजन लगेगा तो Corrosion तो होगा ही होगा। Corrosion एक तरीके से बेटा ऑक्सीडेशन रिएक्शन ही चल रहा है आपका। Okay, in some places mainly industries acidic gases may mix up with rain water to form acids. तो इन्होंने एसिड रेन के बारे में भी बता रखा है कि किस तरीके से एसिड रेन होती है। These acids are also capable of corroding metals. अब एसिड रेन क्या है? हम लोग, अ, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड चैप्टर में एक चीज़ पढ़ते हैं कि भाई होता क्या है कि पेट्रोल का कंबशन होता है, पेट्रोल डीजल इन सब का कंबशन होता है। जब इनका कंबशन होता है तो पेट्रोल जलेगा, ठीक है। पेट्रोल जब जलता है तो बेटा आपके ना नाइट्रोजन एंड सल्फर के ऑक्साइड्स बनते हैं। जैसे नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स बन गए, एनओ, सल्फर के ऑक्साइड्स बन गए, SO2, बहुत सारे बनते हैं, NO2, ये सारी चीज़ें बनती हैं। अब ये नाइट्रोजन के और सल्फर के ऑक्साइड्स क्या करते हैं, ये वाटर के साथ रिएक्ट करके एसिड बना लेते हैं। रेन वाटर आ रहा है तो वाटर के साथ NO2 रिएक्ट करके HNO3 बना लेगा, SO2 रिएक्ट करके H2SO4 बना लेगा, SO3 रिएक्ट करके H2SO4 बना लेगा। एंड फिर ऐसी रेन जिनमें HNO3 एंड H2SO4 बन जाते हैं, ऐसी रेन को हम एसिडिक रेन कहते हैं या एसिड रेन कहते हैं। अब ये एसिड रेन भी Corrosion करवाती है। These acid rain also lead to corrosion. जैसे जो ताजमहल है वो एसिड रेन की वजह से ही उसका जो मार्बल है वो घिसता जा रहा है। Acid rain is very dangerous. Acid rain की वजह से जितने भी अपने मार्बल वगैरह के, अ, जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो घिसते जा रहे हैं। सो एसिड रेन तो इज अ वेरी खतरनाक, इट्स अ वेरी डेंजरस थिंग, ठीक है। It can be very dangerous to the skin also. So, uh, hence the following may lead to corrosion. Air से हो रहा है, वाटर से हो रहा है। बाय केमिकल्स दे मीन कि फैक्ट्रीज का जो धुआँ है उसमें भी एसिडिक गैसेस है, फिर वो एसिडिक गैसेस ऊपर जाके एटमॉस्फेयर में इकट्ठी हो जाती है, एंड जब उन एसिडिक गैसेस के ऊपर रेन वाटर पड़ता है वो एसिड बना लेती है। तो केमिकल सब्सटेंसेस से भी Corrosion हो रही है। ठीक है, आगे चलते हैं। Corrosion is a continuous process which eats up the entire metal. Initially, the harmful metal eating compounds are formed on the surface. देखिए बेटा, किसी भी चीज़ की शुरुआत जब तक पूरी तरीके से होती है उस चीज़ का इलाज करा जा सकता है। अगर आपको पहले दिन बुखार हुआ, आपने पहले ही दिन पैरासीटामोल ले ली तो वो बुखार ठीक हो जाएगा। अगर आपने ऐसे ही टालते रहे कि अरे नहीं नहीं ठीक हो जाएगा, अरे नहीं नहीं ठीक हो जाएगा, वो एक की जगह फिर दस दिन बुखार चढ़ेगा। क्यों? अब वो बुखार अंदर की तरफ आ चुका है। पहले वो बुखार सतह पे था पर अब अंदर की तरफ आ चुका है। सिमिलरली Corrosion जो होती है ना, वो पहले सबसे पहले सरफेस पर ही होती है, मेटल के अंदर तक नहीं जाती है। अगर उसको ठीक कर लिया गया तो मेटल खराब नहीं होएगा, वरना पूरा का पूरा मेटल खराब हो जाएगा आपका। This layer becomes weakened in due time. Due time मतलब थोड़े टाइम के बाद वो लेयर कमजोर हो जाती है और फिर पपड़ी सी उतरने लग जाती है। जंग की पपड़ी तो सबने देखी ना, लाल लाल रंग की होती है, पपड़ियां उतरने लग जाती है। The same process is repeated on the attached layer and metal objects ends up getting eaten as a whole. मैं एक बारी अब आपको ये चीज समझाती हूँ, ठीक है। अब जैसे सपोज हाईलाइटर लेती हूँ मैं, मान के चलिए कि ये मेरा मेटल सरफेस है, ठीक है। ये पूरा का पूरा इतना बड़ा मैं एक लोहे का सरफेस लेके आई हूँ। This entire thing is made up of लोहा, entire thing is made up of लोहा, ठीक है। तो जब सबसे पहले Corrosion होगा, so what is going to happen बेटा, जब सबसे पहले Corrosion होगा तो what is going to happen, जो ऊपर वाली लेयर है सिर्फ उधर लगेगा। अगर मैंने प्रोटेक्ट कर लिया तो मेरी बात बन जाएगी, अगर मैंने प्रोटेक्ट नहीं करा तो ये वाली लेयर फिनिश हो जाएगी। फिर उसके बाद अगली लेयर के ऊपर लगेगा, फिर उसके बाद उसके नीचे वाली लेयर पे लगेगा, फिर उसके बाद उसके नीचे वाली लेयर पे लगेगा, फिर उसके बाद उसके नीचे वाली लेयर पे लगेगा, एंड सो ऑन। धीरे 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 जो हमारा एंटायर मेटल ऑब्जेक्ट है खा लिया जाएगा, वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से Corrosion पूरे के पूरे को फिनिश कर देती है, बिल्कुल घिसवा देती है, पतले पतले हो जाते हैं, गेट को मैंने पतले पतले होते। अब एक एक्सपेरिमेंट पूछा जाता है कि आप कैसे बता सकते हो कि रस्टिंग जो है वो एयर एंड वाटर की मौजूदगी में होती है। How can you say that rusting takes place in the presence of both air and water, दोनों की मतलब रिक्वायरमेंट हमें चाहिए होती है। How can you say that? तो अब इन्होंने बोला कि एक, आप एक काम कीजिए, आप तीन टेस्ट ट्यूब्स लीजिए और उनके अंदर आयरन नेल यानी कि एक साफ कीले डालो, ए बी सी है, हर एक में एक एक कील डालो। आगे डायग्राम भी है, मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे A B C, N C E R T का डायग्राम है ये आपका, इसमें कील डाली, इसमें कील डाली, इसमें कील डाली, ठीक है, ओके, ए बी सी लिख दिया। अच्छा, तो उन्होंने बोला जो टेस्ट ट्यूब ए है उसमें पानी डालो और ऊपर से ढक्कन बंद कर दो, ठीक है, डाल दिया मैंने। ए वाली में मैंने पानी डाल दिया, ऊपर से कॉर्क लगा दी। अगली में बात करते हैं, फोर बॉइल्ड डिस्टिल्ड वाटर, उबला हुआ पानी, बिल्कुल साफ पानी डाला टेस्ट ट्यूब बी में, एंड देन डालो एक एम एल ऑफ ऑयल और बंद कर दो। The oil will float on water and prevent the air from dissolving in the water. अच्छा, तो बी में क्या किया मैंने, देखिए मैंने पानी डाला, डिस्टिल्ड वाटर डाला, उबला हुआ पानी डाला और ऊपर यहाँ पर तेल डाल दिया। अब जब तेल होगा तो क्या होगा, यहाँ पे जो एयर होगी वो इस पानी में नहीं मिल पाएगी, हवा अब पानी के साथ कांटेक्ट में नहीं रहेगी। यहाँ पर हवा जो है वो पानी के साथ कांटेक्ट में है, ठीक है। Put some anhydrous calcium chloride. Anhydrous calcium chloride मतलब जिसके अंदर, अ, पानी नहीं है। अब कैल्शियम क्लोराइड क्या करती है, वो ना मॉइस्चर अब्जॉर्ब करती है। मैं कहीं पर भी कैल्शियम क्लोराइड को रखूँगी ना तो वो आसपास का जितना भी मॉइस्चर है उसको अब्जॉर्ब कर लेती है। Anhydrous calcium chloride in test tube C and cork it, उसको भी ऊपर से बंद कर दो। एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड क्या करती है, it will absorb the moisture. इस एक्टिविटी से आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है कि भाई तुम एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड डाल रहे हो, काम क्या है उसका, काम समझाओ। तो वो मॉइस्चर अब्सॉर्ब कर रही है, ठीक है, एयर में जितना भी मॉइस्चर होगा उसे अब्सॉर्ब कर रही है। तो अब मैंने यही तीन चीजें करी, मैं वापस समझाती हूँ। मैंने तीन टेस्ट ट्यूब ली, उनको नंबर कर दिया, मतलब नेमिंग कर दी ए बी एंड सी, तीनों के ऊपर मैंने लगा दिए ढक्कन। पहले वाले में मैंने नॉर्मल अपने नलके का पानी डाला, उसमें कील डाल दी। दूसरे वाले में मैंने डिस्टिल्ड वाटर डाला, उबला हुआ पानी, और फिर मैंने ऊपर डाल दिया एक एम एल तेल, ताकि जो एयर है टेस्ट ट्यूब में वो इस पानी के साथ कांटेक्ट में ना आ पाए। पानी के साथ कांटेक्ट में नहीं आएगी तो कील के साथ कांटेक्ट में नहीं आएगी। और यहाँ पर क्या हुआ, मैंने कैल्शियम क्लोराइड डाला, ताकि पानी नहीं डाला इसमें, कैल्शियम क्लोराइड डाला ताकि जितना भी एयर में मॉइस्चर है, जितना भी मॉइस्चर, मॉइस्चर मतलब वाटर वेपर है, कैल्शियम क्लोराइड उस वाटर वेपर को अब्सॉर्ब कर ले, ठीक है। तीनों टेस्ट ट्यूब समझ में आ गई, तीनों टेस्ट ट्यूब्स में क्या हो रहा है ये भी समझ में आ गया। अब हमने ऑब्जर्व क्या किया कि no rust is seen on the surface of iron nail kept in dry air. Dry air कौन सी थी, टेस्ट ट्यूब सी वाली। In the first test tube this tells us that rusting of iron. अच्छा, इसमें फर्स्ट टेस्ट ट्यूब गलत लिख रखा है क्योंकि ये मतलब डायग्राम किसी और का है और वो, अ, किसी और बुक के हैं ये, तो इसलिए फर्स्ट टेस्ट ट्यूब गलत लिखा है। यहाँ पे सी टेस्ट ट्यूब की बात हो रही है। So this tells us that rusting iron does not take place in air alone, कि केवल एयर में नहीं होगा, एयर में अगर मॉइस्चर भी होगा तभी रस्टिंग हो पाएगी, क्योंकि देखो सी वाले में एयर तो थी पर वो ड्राई थी, मतलब उसमें मॉइस्चर नहीं था। ठीक है, अगला देखते हैं हम। No rust is seen on the surface of iron nail kept in air free boiled water. ये थी हमारी बी वाली, दैट इज द सेकेंड वाली। This tells us that rusting of iron does not take place in water alone, कि केवल पानी होगा तब भी रस्टिंग नहीं होगी। देखो सी वाली में केवल एयर थी, मॉइस्चर नहीं था। बी वाली में केवल पानी था, एयर तो आ ही नहीं पा रही थी क्योंकि तेल ने एयर को आने नहीं दिया। वेर एज जो ये हमारी फर्स्ट वाली है इसमें रस्टिंग होएगी क्योंकि इसमें एयर भी प्रेजेंट है एंड इसमें वाटर भी प्रेजेंट है। सो दिस एक्टिविटी प्रूव्स कि अगर आपको भाई साहब रस्टिंग करवानी है तो उसके लिए आपकी दोनों चीज़ें मौजूद होनी चाहिए, आपकी एयर भी प्रेजेंट होनी चाहिए, आपका मॉइस्चर भी प्रेजेंस होना चाहिए। अब इससे इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आपको ये तीनों टेस्ट ट्यूब दे देंगे, एग्जैक्ट यही डायग्राम उठा के दे देंगे और पूछेंगे कि which of the following statement is correct for test tube A या which of the following statement is correct for test tube B, या यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड का काम क्या है, कैल्शियम क्लोराइड के अलावा कोई और, अ, वाटर अब्जॉर्बिंग या मॉइस्चर अब्जॉर्बिंग रिएजेंट दे देंगे। तो आपको बहुत ज़्यादा ना वाइजली सोच समझ के जवाब देना है कि जो ये पर्टिकुलर रिएजेंट है ये कर क्या रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन में ऐसे ही तो मेंशन होगा नहीं। सो ये आपकी एनसीईआरटी की एक्टिविटी है and this makes it the most most important. अब ये एक कॉमन क्वेश्चन है कि Corrosion को रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़, चीज़ों को प्रोटेक्ट करके रखो, मॉइस्चर और एयर के कांटेक्ट में मत आने दो। सेकेंडली, पेंट कर दो, क्योंकि पेंट की जैसे अब ये मेरा हाथ है, मेरे हाथ के ऊपर अगर मैं कोई कवच रख लूंगी, अगर मैंने कोई कवच रख लिया तो मेरे हाथ के ऊपर नहीं चोट पहुंचेगी। सिमिलरली सपोज ये गेट है, गेट के ऊपर अगर पेंट कर दिया मैंने तो एयर जो है, मॉइस्चर जो है वो पेंट के साथ कांटेक्ट में आएगा, वो मेटल के साथ कांटेक्ट में नहीं आएगा। The air, the moisture and everything will come in contact with the paint, not in contact with the moisture. And if it will not come in contact with, uh, the metal, the moisture, if it will not come in contact with the metal, तो corrosion हो ही नहीं पाएगी। इसलिए रेगुलरली हमें हमारे दरवाजों को पेंट करना चाहिए। You know, बहुत सी ना पुराने ज़माने वाली चीज़ है जिनको ना हम ऐसे ही फालतू में बोल देते कि ये रीति रिवाज ऐसे ही होते हैं, फालतू होता है, कुछ नहीं होता।
बट दिवाली के टाइम पर मोस्टली लोग अपने घरों को क्यों पेंट करते हैं? क्योंकि जब मैं छोटी थी मेरे घर पेंट होता था दिवाली के टाइम पे, स्पेशली दरवाजे पेंट होते थे। तो लोग यूँ कहते कि ना, क्योंकि अच्छा अच्छा लगता है सब कुछ, दिवाली पे सब कुछ बढ़िया बढ़िया दिखना चाहिए, नया नया दिखना चाहिए, इसीलिए हम पेंट करते हैं। बट अगर साइंटिफिक तरीके से सोचा जाए तो साल में एक बारी पेंट होगा, अगर हर दिवाली पे पेंट होगा, और अगर पेंट होता रहेगा तो उस दरवाजे पे या उस खिड़की पे कहीं पर भी Corrosion नहीं होगा। सो, जो पुराने ज़माने की चीज़ें हैं they are also for a very specific reason. मतलब अभी हमें उसका साइंटिफिक समझ में आए ना आए, अभी हम उसको सुपरस्टिशन कह दें या जो भी है, but that is a reason behind it. ठीक है, उसके बाद हम बहुत सारी टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं, गैल्वनाइजेशन का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। So all these things can be used to prevent corrosion. Corrosion का जो भी क्वेश्चन आएगा बेटा आपका, वो जो मेरी पढ़ाई गई चीज़ है इन्हीं में से आएगा। एक्स्ट्रा मत पढ़ना, मत अपना टाइम वेस्ट करना, मत दस किताबों में जाना, यही पूछा जाएगा, यही आपको लिखना है, ट्रस्ट में। ठीक है, चलिए तो अपनी आज की क्लास को हम यहीं पर ही समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप सभी से आपकी अगली क्लास में। तब तक के लिए जो भी पढ़ाया जा रहा है प्लीज़ उसे कॉन्स्टेंटली आप रिवाइज कीजिएगा, बिकॉज दिसंबर से आप लोगों की रिविजन सीरीज शुरू हो रही है, तो उसमें back to back live classes होंगी, आपके पास टाइम नहीं होगा to learn everything, to grasp everything. So please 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 study अच्छे से, एंड या I will see you in your classes. तब तक के लिए bye bye all of you.